हाय एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोग confident और एलिगेंट कैसे बन सकते हैं। अच्छा, तो आप लोगों ने कभी भी इस तरह के अनप्रेस हुए हुए कपड़े कभी नहीं पहनने, ये आपकी सारी की सारी जो है ना पर्सनैलिटी को ख़राब करते हैं। कि आप लोग देख सकते हैं कि जिन कपड़ों को आपने प्रेस नहीं किया हुआ है उनकी लुक और बाद में मैं आप लोगों को प्रेस कपड़ों की लुक दिखाती हूँ। देखिए कितना ज़्यादा जो है ना डिफरेंस है। तो आप लोगों ने मिस्टेक कभी भी नहीं करनी, इससे आपकी पर्सनैलिटी बहुत ज़्यादा जो है ना उस पर बुरा इम्पैक्ट पड़ेगा। तो आप लोगों ने ये मिस्टेक कभी नहीं करनी। तो आप लोगों ने हमेशा जो कपड़े हैं ना प्रेस करके पहनने हैं। अच्छा जी, फिर अगर आप लोग ऑफिस गोइंग लेडीज़ हैं या फिर College या यूनिवर्सिटी जाती हैं तो आप लोगों ने किस तरह की ज्वेलरी वेयर करनी है। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं पेंडेंट्स की या फिर जो है ना लॉकेट्स की, और फिर मैं आप लोगों को कुछ इयररिंग्स बताऊंगी, वॉच और इस तरह की जो है ना ज्वेलरी के रिलेटेड सारी बातें बताऊंगी। अच्छा गाइस, आप लोगों ने हमेशा इस तरह के लॉकेट्स वगैरह को प्रेफर करना है। आप लोग देख सकते हैं कितने जो है ना ये लॉकेट्स प्यारे लग रहे हैं और ये पहने हुए भी बहुत ज़्यादा एलिगेंट लगेंगे। अगर आप लोग जो है ना College आ जाती हैं या फिर यूनिवर्सिटी जाती हैं, ऑफिस जाती हैं, तो आप लोग इस तरह की हल्की फुल्की जो है ना चीज़ें हमेशा वेयर करें। ये देखिए मेरे पास यहाँ पर जो है ना कुछ टॉप्स भी हैं, ये पहनने में बहुत प्यारे लगते हैं, आपकी पर्सनैलिटी को एकदम से ग्रूम करते हैं। तो आप लोग इस तरह की लाइट वेट चीज़ें पहनना ज़्यादा जो है ना प्रेफर किया करें। तो फिर मेरे पास ये थोड़े से फॉर्मल टाइप है, फैंसी टाइप है, स्टोन्स वाले, ये भी बहुत प्यारे लगेंगे। किसी सिंपल ड्रेस के साथ भी आप लोग इसको पहन सकते हैं और आप लोग किसी इसको फॉर्मल ड्रेस के साथ भी कैरी कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा जो है ना ये एलिगेंट लगेंगे। तो आप लोग हमेशा इस तरह की चीज़ों को वेयर करें। देन मेरे पास ये देखिए यहाँ पर कुछ ये भी स्टड्स हैं। ये देखिए जैसे मैंने आप लोगों को वो रेड वाला लॉकेट दिखाया है ना, तो ये सब उसके साथ ही मुझे मिले थे। तो आप लोग इन उसके साथ ना इन डिसाइड करके कोई भी इनमें से पहन सकते हैं, तो बहुत प्यारे लगेंगे ये भी। देन मेरे पास यहाँ पर ये कुछ वॉच वगैरह हैं, तो इसमें से कुछ जो है ना फॉर्मल टाइप वॉचेज़ हैं और कुछ जो है ना एवरीडे के हिसाब से आप लोग पहन सकते हैं। तो ज्वेलरी आपके कॉन्फिडेंस को ग्रूम करती है और साथ ही साथ आपकी पर्सनैलिटी को भी ग्रूम करती है। अच्छा, फिर हम लोग बात कर लेते हैं शूज़ की। मेरे पास यहाँ पर दो पेयर्स हैं, एक थोड़े पंप्स टाइप हैं और दूसरे जो है ना ओपन है। तो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि आप लोगों ने किस तरह से जो है ना किस तरह की ड्रेसिंग के साथ किस तरह के शूज़ को पेयर करना है। अच्छा, मैं सबसे पहले तो आप लोगों को एक मिस्टेक बताने वाली हूँ यहाँ पर, जो अक्सर लोग करते हैं और आप लोगों ने इस मिस्टेक को अवॉइड करना है, तो वही मैं आप लोगों को बताऊँगी। अच्छा गाइस, आप लोगों ने करना क्या है कि अक्सर जो लोग होते हैं ना जल्दबाजी में शूज़ गंदे होते हैं और उनको ऐसे ही पहन के ना चल पड़ते हैं, उसकी वजह से उनकी पर्सनैलिटी पे बहुत बुरा जो है ना इम्पैक्ट पड़ता है और साथ ही साथ उनके अंदर उनका जो कॉन्फिडेंस होता है ना वो भी ख़राब हो रहा होता है। जब वो कहीं जाते हैं बाहर तो उनका सब उनकी तरफ ऐसे देख रहे होते हैं ना, तो उनका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा ख़राब होता है। तो आप लोगों ने ये मिस्टेक बिल्कुल नहीं करनी है। आप लोगों ने हमेशा शूज़ को साफ़ करके पहनना है। ये देखिए आप लोग डिफरेंस देख सकते हैं, जिस शूज़ को मैंने साफ़ किया है उसमें और साथ वाले शूज़ में डिफरेंस देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा जो है ना ज़मीन आसमान का फ़र्क पड़ता है।
तो ये देखिए यहाँ पर मैंने दोनों शूज़ के पेयर्स को क्लीन कर लिया। अब कितना प्यारा जो है ना एक आपका कॉन्फिडेंस भी आपका ग्रूम होगा और साथ में साथ ही साथ आप बहुत नीट एंड क्लीन लगेंगे। तो तो गाइज़ आप लोग इस तरह के शूज़ यूनिवर्सिटी College जाते भी पहन सकते हैं, बहुत प्यारे लगेंगे लगेंगे। अगर आप लोग ऑफिस जाती हैं तो आप लोग तब भी इस तरह के शूज़ को प्रेफर करें जो कि आपकी पर्सनैलिटी को ग्रूम करें। अच्छा जी, फिर बात कर लेते हैं स्किन केयर। आप लोगों ने स्किन केयर को बहुत ज़्यादा प्रेफर करना है और कुछ बेसिक स्किन केयर को फॉलो करना है, जिसमें हमारे पास फेस वॉश आ जाता है, फेस टोनर आ जाता है, माइसेलर क्लिनजिंग वाटर आ जाता है, सन ब्लॉक और मॉइस्चराइज़र। ये कुछ आप लोगों ने जो है ना चीज़ों को फॉलो करना है। अगर आपकी स्किन अच्छी होगी ना तो आप में खुद ब खुद एक कॉन्फिडेंस डेवलप होगा और साथ में आप लोग प्यारे भी लगेंगे। अच्छा, फिर हम लोग बात कर लेते हैं बॉडी केयर की। कुछ लड़कियों को गर्मियों में स्वेटिंग का बहुत ज़्यादा मसला जो है ना बनता है उनके साथ और उनका कॉन्फिडेंस भी इस वजह से ख़राब होता है। तो आप लोगों ने गर्मियों में रोज़ाना डेली शावर लेना है और आप लोगों ने साथ में कोई अच्छी सा जो है ना बॉडी वॉश यूज़ करना है या शावर जेल यूज़ कर सकते हैं और साथ में इस तरह का लूफ़ा भी लाजमी यूज़ करना है ताकि आप लोग जो है ना रिफ़्रेशिंग रहें और बहुत प्यारी आपके पास से फ्रेगरेंस आए। और आफ्टर शावर आप लोग इस तरह की फ्रेगरेंस वगैरह यूज़ कर सकते हैं, जिसमें मेरे पास एक ये परफ्यूम है और एक बॉडी मिस्ट है। अगर आप लोग जो है ना घर में भी यूज़ करना चाहते हैं तो आप लोग इस तरह की फ्रेगरेंस वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों फ्रेगरेंस जो है ना मेरे पास बहुत स्वीट टाइप हैं, फ्लोरल टाइप हैं, तो ये तेज़ नहीं है। अगर आप लोग यूनिवर्सिटी या College जाती हैं तो तब भी आप लोग इस तरह की फ्रेगरेंस को लाजमी प्रेफर किया करें ताकि आपकी पर्सनैलिटी भी ग्रूम करे और एक आपके पास से बहुत रिफ़्रेशिंग फ्रेगरेंस आए। अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं कुछ बेसिक से मेकअप की। बहुत ज़्यादा आप लोगों ने समर्स में मेकअप नहीं करना। अगर आप ज़्यादा मेकअप करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा जो है ना आपका मेकअप केकी केकी लगेगा और बहुत बुरा जो है ना इम्पैक्ट पड़ेगा आपकी पर्सनालिटी पे। तो आप लोगों ने कोई अच्छी सी फाउंडेशन यूज़ करनी है या फिर आप लोग बीबी क्रीम यूज़ कर सकते हैं और हमेशा गर्मियों में लिक्विड फाउंडेशन को प्रेफर करें। देन आप लोग जो है ना एक टिंट यूज़ कर लें और आप लोग टिंट की जगह लिपस्टिक भी यूज़ कर सकते हैं और साथ में आप लोग कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर लें। बस आप लोगों ने ये चीज़ें यूज़ करनी होती हैं गर्मियों में। इससे ज़्यादा गाइज़ आप लोगों ने मेकअप नहीं करना, अदरवाइज़ जो है ना एक बहुत ही केकी टाइप लुक आती है समर्स में, जो कि आपकी पर्सनैलिटी को बिल्कुल ख़राब कर देती है। अच्छा, फिर आप लोगों ने अपने हेयर्स का भी बहुत अच्छे से ख्याल रखना है, जिसमें आप लोग कोई अच्छा सा शैम्पू यूज़ कर सकते हैं और शैम्पू आप लोगों ने रोज़ाना यूज़ नहीं करना, आप लोग एक दिन छोड़ के एक दिन शैम्पू यूज़ करें। और फिर आप लोग कोई अच्छा सा कंडीशनर भी यूज़ कर सकते हैं, मगर कंडीशनर आप लोगों ने ओकेजनली यूज़ करना है और जस्ट आप लोग वीक में एक दफ़ा भी यूज़ कर सकते हैं बस। और फिर आप लोगों ने अपनी हेयर केयर में ऑयलिंग का लाजमी लाजमी ख्याल रखना है। आप लोग कोई भी ऑयल ले सकते हैं ऑयलिंग के लिए, कोकोनट ऑयल यूज़ कर लें, आलमंड ऑयल यूज़ कर लें या मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर लें।
अच्छा जी, लास्ट में बात कर लेते हैं बैग्स की। आप लोग हमेशा इस तरह के बैग्स को या क्लच को चूज़ करें जो फॉर्मली भी आप लोग पकड़ सकें और जो है ना आप लोग जिसको कैजुअली भी कैरी कर सकें। तो अगर आप लोग यूनिवर्सिटी या College जाती हैं ना तो हमेशा इस तरह के बैग को प्रेफर करें। इसके साथ बेल्ट भी है तो ये बहुत अच्छे लगते हैं पहने हुए और आपकी पर्सनैलिटी को बहुत ज़्यादा ग्रूम करते हैं। तो होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel. अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।